हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका The Autring में। आज मैं Nameera khan एक नई वीडियो लेकर सामने आई हूँ। इस वीडियो का विषय होगा पोप फ्रांसिस द्वारा लाए गए क्रिमिनल कोड में कुछ नए बदलाव। पोप फ्रांसिस ने हाल ही में क्रिमिनल कोड में कुछ बदलाव लाए हैं। पोप ने और गहराई से सेक्सुअल अब्यूज़ यानी यौन शोषण का वर्णन किया है। चलिए सबसे पहले वेटिकन सिटी के बारे में कुछ जान लेते हैं। वेटिकन सिटी एक देश और शहर दोनों हैं। यहाँ का मुख्य धर्म कैथोलिज्म है और भाषा इटालियन। यहाँ पर मोनार्की का गवर्नमेंट सिस्टम है। वेटिकन सिटी में दुनिया का सबसे मशहूर म्यूजियम भी है। यहाँ का आर्किटेक्चर भी बहुत खूबसूरत माना जाता है। ये शहर इतिहास की किताबों में भी बहुत नाम कमा चुका है। यह नगर एक प्रकार से रोम नगर का छोटा सा भाग है। लैटरिन ट्रीटी के असर आने पर 11 फरवरी 1930 में सामने आया था। वेटिकन सिटी में काफ़ी धर्मस्थल हैं जो वहाँ की संस्कृति को बयां करते हैं, जैसे सेंट पीटर्स चर्च और सिस्टाइन चैपल। इस शहर की आर्थिक व्यवस्था में चर्च को दिए गए डोनेशंस भी काम आते हैं। अब किसी भी तरह का यौन शोषण बच्चों और औरतों को इस कानून के अंदर लाता है। ये कानून तेरह साल की जांच से निकला है। दो सबसे बड़े बदलाव लाए गए हैं, आर्टिकल 1395 में और आर्टिकल 1398 में लाए गए। ये चर्च को यौन शोषण के खिलाफ लड़ने के लिए और अच्छे से मजबूत करता है। ये कानून ना ही सिर्फ बच्चों को बल्कि बड़ों यानी एडल्ट्स की भी रक्षा करता है। ये कानून 8 दिसंबर 2021 से लागू होगा। 1983 की शुरुआत से ही वकील और बिशप्स का कहना है कि पुराने कानून यौन शोषण से लड़ने के लिए काफ़ी नहीं है। नए कानूनों के तहत अब प्रीस्ट को दफ्तर से बाहर भी निकाला जा सकता है। पोर्नोग्राफी जैसी चीज़ों या ऐसी वेबसाइट्स पर रोक लगाता है। राइट टू डिफेंस भी इन नए कानूनों में लाया गया है। एक इंटरव्यू में पोप ने अपना साहस सेम सेक्स कपल्स को भी दिखाया है। फ्रांसिस कैपिटलिज्म यानी पूंजीवाद के सख्त खिलाफ हैं। फ्रांसिस शुरुआत से ही गरीबों की सेवा करने में विश्वास रखते आए हैं।
पोप फ्रांसिस ने और भी कई कदम उठाए हैं। कोविड 19 पैंडेमिक के दौरान उन्होंने जनता से मिलना बंद कर दिया गया था ताकि वायरस लोगों के बीच ना फैले। उन्होंने सभी प्रीस्ट से दरख्वास्त की कि इस मुश्किल समय में वह गरीबों को ना भूलें। उन्होंने सबसे प्रार्थना करते रहने की भी दुआ की। पोप फ्रांसिस ने महिलाओं के लिए भी कई कदम उठाए हैं। 11 जनवरी 2021 में फ्रांसिस ने महिलाओं के लिए कुछ मिनिस्ट्री खोल दी। फ्रांसिस ने हमेशा से ही औरतों में विश्वास जताया है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारे वीडियो को लाइक, comment, share और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।